देखिए बात करेंगे Successive differentiation की। Successive differentiation क्या मतलब होता है? इस शब्द का मतलब अगर आपसे कहा जाए तो क्या कहेंगे आप? एक बार, दो बार, तीन बार, ये तो होगा सक्सेसिव, ठीक है। तो हमने पढ़ा है कि अगर y is the function of x हो तो अगर y को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर, करना चाहें तो हम क्या करते थे? Dy by dx करते थे। अब डिफ्रेंशिएशन क्या होता है वो वहां नहीं जाएंगे, वो आप जानते हैं। यहां पर इसको लिखने का तरीका है, या तो dy भी लिख सकते हो इसको, ठीक, इसको y1 भी लिख सकते हो, इसको, इसको y dash भी लिख सकते हो। अगर फंक्शन ऑफ x है तो इसको f dash x भी लिखा जा सकता है, लिखने का तरीका। तो 90% केसेस में जो है ये जो तरीका होगा वो y1 लिखा होगा यहाँ पर, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अब होता क्या है कि आपने एक बार डिफ्रेंशिएट कर दिया, अब इसको दो बार डिफ्रेंशिएट करना चाहते हैं तो क्या करेंगे, यहाँ पर क्या लिखेंगे, f double dash x लिखेंगे, या इसको, इसको पढ़ते क्या है, d two y by d x square, या इसको डी टू वाई कहेंगे, या इसको वाई टू कहेंगे, या इसको वाई, कॉपी में करते जाइए, या वाई डबल डैश करेंगे, ठीक है। इसके बाद एन बार डेरिवेटिव करेंगे, तो एन बार डेरिवेटिव ध्यान, ध्यान रखिएगा, एन ऐसे नहीं लिखा जाता है, ये एन हमेशा ब्रैकेट में होता है। एफ एन एक्स कहेंगे, या इसको क्या कहेंगे, d n y by d x to power n, या इसको कहेंगे डी एन वाई, या इसको कहेंगे वाई एन, या इसको कहेंगे वाई एन, ऐसे कर देते हैं। ये 90% ऐसा नहीं लिखा होगा, लिखा होता है 90% ये लिखा होगा, इसको नोट करते रहिए। अब हम कुछ इंटरमीडिएट के फॉर्मूले बताने जा रहे हैं, इंटर के होंगे, ठीक है, अरे ये तो आप जानते हैं, ठीक है। कुछ फार्मूले इंटर के जिन्हें हम बताने जा रहे हैं। <clears throat> एक आपने पढ़ा d by d x of any constant term क्या होता है, जीरो, क्योंकि कांस्टेंट का मतलब उसमें कोई चेंज हो नहीं रहा है। D by d x of अगर x की पावर n करना हो तो क्या होता है, n x to power n minus one, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, पहले इसका मतलब समझिए, एक सेकंड थोड़ा थोड़ा इधर करेंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि जब x के रेस्पेक्ट में हम डिफ्रेंशिएट करते हैं तो यहाँ x होता है आपका वेरिएबल और पावर होती है इसकी कांस्टेंट, ठीक है। इसके बाद आपने पढ़ा कि d by d x of e to power x क्या होता है, e to power x होता है। इसके बाद आपने पढ़ा कि अगर d by d x of a to power x हो, e to power x बोले तो e to power x, ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन होता है, ठीक है। इसकी डेफिनेशन होती है वन प्लस एक्स की power one upon x limit x tends to zero, infinity, sorry infinity, इसको ई कहते हैं।
ठीक है, ये आपकी ई की डेफिनेशन है और ई टू पावर एक्स इसको कहा जाता है। ये ई ए ई है और इसको जब खोलेंगे तो ई टू पावर एक्स की सीरीज आती है one plus x upon factorial one plus x square upon factorial two plus one. अब चूंकि I S C C B S E केवल डायरेक्ट फॉर्मूले पे जोड़ देता है, स्टेट बोर्ड हमारा पूरा पढ़ाता था, तो हम लोग भी जो सी बी एस ई पैटर्न पे आ गए तो हम भी उतना ही करते हैं। ठीक है, एट पावर एक्स का क्या होता है, eight power x log a to base e. अच्छा ध्यान रखिएगा, क्योंकि ग्रेजुएशन में भाई थोड़ा सा टेक्निकल भी हो सकता है। लॉग के केस में ध्यान रखिएगा, अगर कैलकुलस में लॉग दिया है तो बेस क्या लिया जाएगा, अगर कैलकुलस में हमेशा ई दिया है, ई लिखा जाएगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि वो लॉग को एल एन लिख देते हैं। अगर आप साइंटिफिक कैलकुलेटर देखोगे तो साइंटिफिक में एक जगह तो एल ओ जी लिखा होगा और एक जगह एल एन लिखा होगा। देखा कभी आपने? देखिएगा इसको, ठीक है। नियम ये होता है लॉग का, वैसे तो लॉग में अगर बेस नहीं होगा तो ई यहाँ लिया जाएगा, यहाँ पर जनरली अगर लॉग लिखा है तो यहाँ बेस क्या होता है <clears throat> टेन। ये होता है नेचुरल लॉगरिथम, और यहाँ पर बेस क्या होता है ई, तो इसको एल एन लिखा जाता है। तो मान लिया कभी एल एन लिख करके आ गया तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। अच्छा अब आप कहेंगे साहब इसमें इसमें अंतर क्या है, भाई इसमें भी तो आपका एक्स वेरिएबल है, ई एक कांस्टेंट है। अंतर ये है कि ई की पावर एक्स और एट पावर एक्स फॉर्मूले अलग है, ये एनी कांस्टेंट है, ई मतलब ई होता है। अब आप कहेंगे ये फॉर्मूला यहाँ अप्लाई कर दें तो कर दीजिए, नहीं कर दीजिए कोई दिक्कत नहीं। एक जगह क्या रख दोगे तो क्या हो जाएगा, e to power x log e to base e हो जाएगा ना। जब log e to base e करोगे तो किसी भी लॉग की वैल्यू उसी बेस पर नहीं मालूम वन होती है, किसी भी लॉग की वैल्यू उसी बेस पे वन होती है। तो अगर आपने एक जगह ई लिख दिया ना तो e to base e already क्या होना है, वन ही होने वाला है। इसलिए दो फॉर्मूले अलग अलग हम ले लेते हैं, ठीक है, एक दो तीन चार। इसके बाद d by d x of, जैसे लॉग एक्स करना है, बेस नहीं दिया तो क्या होगा, बेस
अच्छा बेस टेन होगा।
ना ना कैलकुलस में बेस क्या होता है, ई होता है। तो लॉग एक्स बेस ई का डिफरेंशिएशन क्या होगा, वन बाई एक्स। और अगर बेस दिया गया है लॉग एक्स और बेस एनी कांस्टेंट दिया गया है, ठीक है, इसको उधर लिखेंगे जरा, ये फॉर्मूले फटाफट नोट कर लीजिए, ये इधर लिखते हैं, d by d x of any base दिया गया है log x to base a, a is any constant, तो इसका होता है one upon x log e to base a. अब वही फिर बात आती है कि ये फार्मूला यहाँ अप्लाई कर दो, यही वाला यहाँ अप्लाई करो ना, तो कर दो, एक जगह क्या रखोगे, ई रखोगे, तो यहाँ क्या आ जाएगा, ई टू बेस ई आ जाएगा ना, उसकी वैल्यू क्या होती है। तो ये आपके छह फार्मूले हो गए एल्जेब्रा के, नोट करिए।
अब जैसे छह ट्रिग्नोमेट्री के आपने पढ़े कि आपको d बाई डी एक्स करना है किसका, साइन एक्स का। साइन एक्स का क्या होता है, कॉस एक्स होता है। डी बाई डी एक्स करना है आपका कॉस एक्स का, क्या होता है, माइनस साइन एक्स होता है। डी बाई डी एक्स करना है आपका टेन एक्स का, टेन एक्स का सेक स्क्वायर एक्स होता है। डी बाई डी एक्स करना है आपका सेक एक्स का, सेक एक्स का क्या होता है, <clears throat> sec x into tan x होता है। डी बाई डी एक्स करना है कॉट एक्स का, माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स होता है। और डी बाई डी एक्स करना है आपका कॉसेक एक्स का, क्या होता है, minus cosec x into cot x. छह फार्मूले आपके ट्रिग्नोमेट्री के हो गए, ये एज इट इज याद करने हैं आपको, नोट करें। अब देखिए सक्सेसिव में तो एन बार तक डिफ्रेंशिएट आपको करना पड़ेगा। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, जैसे क्वेश्चन दिया है y is equal to a sin x plus b a sin x sin m x b cos m x. y is equal to a sin m x plus b cos m x, ये गिवन है आपको, ठीक है। अब x के, की जगह अगर कुछ और दिया होता है तो आप उसको t मानते थे, याद है ना, चेन रूल उसको कहते थे। तो यहाँ डायरेक्ट सब होगा और आपको प्रूफ करना है, to prove, to prove y two is y two plus m square y is equal to zero, m square y is equal to zero. इसका मतलब क्या हुआ कि आपको कितनी बार डिफ्रेंशिएट करना है वाई टू। देखो नियम तो ये है कि आप इसको दो बार डिफ्रेंशिएट करिए और ये रिजल्ट अपने आप आना चाहिए। अब मान लिया कहीं पर अपने आप नहीं आ रहा है तो क्या करोगे, तो आप इसको दो बार डिफ्रेंशिएट करें, यहाँ पर एल एच एस ले लीजिएगा, वाई टू की वैल्यू रख दीजिएगा और वाई की रख दीजिएगा और इसको कैलकुलेट करिएगा, वैल्यू क्या आनी चाहिए, जीरो। ये तब करेंगे जब हमारी मजबूरी हो कि हम उसकी वैल्यू निकाल नहीं पा रहे हैं। तो जबकि नियम क्या है कि इसको आप जब डिफ्रेंशिएट करिएगा दो बार तो ये रिजल्ट अपने आप आना चाहिए, ठीक है। करते हैं डिफ्रेंशिएट, डिफ्रेंशिएटिंग इक्वेशन वन, तो ये क्या हो जाएगा, y one is equal to इसका क्या हो जाएगा ए साइन एम एक्स का क्या होगा, एम कॉस एम एक्स। अब आप डी बाई डी एक्स ये नहीं लिखेंगे, लिखना चाहें तो अच्छी बात है, लेकिन डायरेक्ट कर सकते हैं m cos m x. Rule क्या होता है, देखिए जब साइन एम एक्स को हम डिफ्रेंशिएट करते हैं तो हमारे पास फार्मूले पे दिमाग जाता है। फार्मूला क्या होता है, देखिए मैं बता देता हूं कि अगर डी बाई डी एक्स करना है साइन एम एक्स का, तो हमारा दिमाग पर ले जाता है कि भाई साइन एक्स का हमने पढ़ा हुआ है, एक्स ये क्या लिखा हुआ है, एम एक्स। तो हम इस एम एक्स को हम कहते हैं कि आपको क्या होना चाहिए था, एक्स होना चाहिए था, जिसको हम मन में क्या मान लेते हैं, एक्स। तो साइन एक्स का differentiation cos x, cos x बोले तो एम एक्स, लेकिन ये क्या एक्स है, नहीं है ना, इसको आपने मान लिया है ना एक्स, तो हमको इसको दोबारा डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है एम एक्स का। फिर एम एक्स का क्या हो जाता है, एम, तो आएगा एम कॉस एम एक्स, ये तरीका होता है, ठीक है, जिसको हम इंटर में कहते थे चेन रूल। अच्छा, प्लस बी, जब कॉस एम एक्स का करेंगे तो कॉस का क्या होता है, माइनस साइन। अब ध्यान रखिए अगर प्लस लगा दिया और माइनस आने वाला है तो इसी में कुछ कुछ मत करिएगा, क्या आएगा, minus m sine m x. तो ये आपका हो गया a m cos m x minus b m sine m x. तो ये तो एक बार डिफ्रेंशिएट हो गया, लेकिन आपका तो एम दो बार डिफ्रेंशिएट करने का है, तो अगेन डिफ्रेंशिएटिंग करते हैं, again differentiating with respect to x. तो इसको क्या इंडिकेट करेंगे, y two. Cos m x का क्या होगा, माइनस साइन एम एक्स, और एक एम आएगा तो ये क्या हो जाएगा, a m square sine m x negative, ये माइनस लगा हुआ है, तो बी यहाँ पर क्या आएगा, एम कॉस एम एक्स, तो हो जाएगा m square cos m x. अगर ध्यान से आप देखिए यहाँ से माइनस कॉमन है और एम स्क्वायर कॉमन है, अंदर क्या बचेगा, a sine m x plus b cos m x. इसको पहचानते हैं आप, ये पहले से वाई दिया हुआ है, मतलब एक तो हमको देखना पड़ेगा हमारा रिक्वायरमेंट क्या है, वहां से पकड़ में आ जाएगा। तो ये क्या दिखा हुआ है, माइनस का एम स्क्वायर वाई। आपके प्रूफ में ये रिजल्ट क्या आना चाहिए, इधर आना चाहिए, तो इसको शिफ्ट कर दो, तो जब शिफ्ट करेंगे क्या हो जाएगा, y two plus m square y is equal to zero, hence proved. समझ में आई बात नहीं आई? ठीक है, इसमें हमने कुछ नहीं किया, हमने दो बार डिफ्रेंशिएट किया। नोट करिए इसको फटाफट, ये मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन माना जाता है। इसमें लिखा है कि if y is equal to s x, y is equal to s x and z is equal to t x, where all the variables are functions of x। यानी यहाँ y, s, x, t ये सब क्या हैं, ये x के फंक्शंस हैं, ठीक है, ये कैपिटल X है।
ये कैपिटल एक्स है, ये कैपिटल एक्स है, और ये सब कैपिटल है, ये सब कैपिटल है, कैपिटल सब, ठीक है। ये सब एक्स के फंक्शन है, यानी कोई भी कांस्टेंट इसमें नहीं है, यानी सबको डिफ्रेंशिएट किया जा सकता है। तो आपको प्रूफ करना है determinant of capital X, capital Y, capital Z, X one, Y one, Z one, X two, Y two, Z two is equal to x cube यहां पर आएगा, और ये आएगा S one T one, S और टी स्मॉल ली है, जो अकेला ही है स्मॉल लिखो चाहे कैपिटल लिखो, उसे कोई दिक्कत नहीं है, और एस टू टी टू, ये प्रूफ करना है। पहले इसका मतलब समझ लीजिएगा फिर हम बात करें। मतलब ये है एक्स, एक्स वन बोले तो बोले क्या है चीज़, एक्स को एक बार डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है, और एक्स टू मतलब दो बार डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है। तो पहले तो इसे नोट करिए, इसको रब करें जगह कम होने की वजह से। अब पहले डिफ्रेंशिएट कर लिया जाए, ठीक है, फिर वैल्यू रखते हैं। ये नोट कर लिया ना। अब हम एल एच एस में रखेंगे और आर एच एस अपने आप आ जाना चाहिए। देखिए <clears throat> वैल्यू बाद में रखते हैं, पहले डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ से हम वाई वन निकालने जा रहे हैं, Y one is equal to Y one बोले तो एक बार इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो का क्या होगा, फर्स्ट फंक्शन एस, एक्स का डिफ्रेंशिएशन एक्स वन, अच्छा चूंकि एक ही एक्स है तो कैपिटल बनाने में बड़ी दिक्कत होती है, प्लस सेकेंड फंक्शन और एस का डिफ्रेंशिएशन एस वन, ये तो होगा ना। प्रोडक्ट रूल क्या होता है, first function into differentiation of second function plus second function differentiation of first function, ठीक है। फिर अगेन डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा क्योंकि आपको वाई, वाई वन भी चाहिए और आपको वाई टू भी चाहिए। तो जब इसको दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे y two is equal to, तो क्या होगा यहाँ पर, यहाँ भी प्रोडक्ट रूल लगेगा, first function x, x one का डिफ्रेंशिएशन एक्स टू, वो कैपिटल ही लिखा हुआ है मान लेते हैं, <clears throat> plus second function x one और एस का डिफ्रेंशिएशन एस वन, ये तो आएगा ना, एक ही बात तो कर रहे हो। फर्स्ट फंक्शन एस, एस है ना यहाँ पर, यहाँ पर आते हैं first function x, S one का डिफ्रेंशिएशन एक बार और करेंगे S two plus second function S one और एक्स का करेंगे तो एक्स वन। अब देखिए <clears throat> ये चीज सेम है ना, तो ये क्या हो जाएगा S x two plus two x one S one plus x S two, तो ये आपका आ गया वाई टू की वैल्यू, ठीक है। अब इसको डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। Now Z one is equal to, तो एक बार करेंगे कितना आएगा <clears throat> T x one plus x one plus x T one, <clears throat> टी इंटू एक्स का differentiation x one plus x into t का डिफ्रेंसिएशन टी वन। और जब इसको दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यहाँ भी लगाएंगे प्रोडक्ट रूल और यहाँ भी लगाएंगे प्रोडक्ट रूल, तो यहाँ क्या हो जाएगा, फर्स्ट फंक्शन एक्स वन का एक्स टू प्लस ये कैपिटल है सब x, second function x one और टी का टी वन, भाई इसका डेरिवेटिव तो है नहीं, टी का करना है ना, plus <clears throat> first function x t one का t two plus second function t one x का एक्स वन, ये दोनों कैसे हैं, सेम है, तो ये क्या हो जाएगा t x two plus two x one t one plus x t two. पहले नोट करें इसे, ये प्रूफ करना है आपको, determinant of x y z, x one y one z one, x two y two z two, और ये जो आना है अपने आप आर एच एस आ जाएगा। देखिए पहले तो वैल्यू रख देते हैं उठा करके, डिटर्मिनेंट ऑफ एक्स, तो एक्स की वैल्यू तो दी नहीं गई है तो एक्स को एक्स लिखा रहने दो, वाई जे क्या रखोगे, एस एक्स, तो ये हो जाएगा एस एक्स, और जेड क्या हो जाएगा, टी एक्स, तो टी एक्स रख दिया, ठीक है। एक्स वन की वैल्यू ये आई, यानी कि आप इसमें थोड़ा गैप करके लिखिए क्योंकि अभी ये मत नोट करिए, क्योंकि कॉलम के सामने कॉलम आना चाहिए ना। एक्स वन की वैल्यू क्या है, S x one, S x one plus x S one, क्या लिख रहा हूँ भाई, it is not the value of x one. X one के लिए कोई है नहीं ना, एक्स वन की अलग से कोई वैल्यू है नहीं, तो हमने एक्स वन लिख दिया। फिर नीचे क्या आया, एक्स टू, एक्स टू है हमारे पास, नहीं सॉरी एक्स टू भी नहीं है, तो एक्स टू भी हम ऐसे लिख देते हैं, ठीक है, ये वैल्यू नहीं है ना अलग से। अच्छा वाई की वैल्यू क्या है, वाई की वैल्यू है एस एक्स, ठीक। वाई वन की वैल्यू क्या है, ये है S x one, S x one plus x S one, ठीक है। वाई टू की वैल्यू क्या है, ये S x two, S x two plus two x one S one plus x S two. थोड़ा लंबी वैल्यू है, देख लीजिएगा, ठीक है। और जेड की वैल्यू क्या है, नहीं कुछ नहीं है, तो जेड जेड रहेगा। जेड की टी एक्स वैल्यू है, तो जेड की हो गई टी एक्स, और जेड वन की वैल्यू क्या है, T x one, T x one. इसको नोट करिए, इसको उधर नोट करेंगे, ऊपर वाला रब करें, नोट कर लिया, ये नो, ये नोट कर लिया ना ये, तो ये हम रब कर देते हैं, ये वैल्यू बुक से नोट कर लेंगे क्योंकि इसको बहुत जगह चाहिए ना। ये, ये वाला हटा देना, इसको यहीं नोट करते हैं।
एक्स की जगह एक्स, एक्स वन जगह एक्स वन, एक्स टू जगह एक्स टू, वाई की जगह एस एक्स, वाई वन जगह S X one plus X S one, और ये क्या होगा S X two plus two X one S one plus X S two. यहाँ पर जेड जगह क्या होगा टी एक्स, और जेड वन जगह क्या होगा T X one plus T one X, और जेड टू की वैल्यू क्या ही है,
वन एक्स क्यों होगा? टी वन तो टी वन ही होगा खाली, क्योंकि एक्स का डिफरेंशिएशन तो वन ही होगा।
नहीं किसी के रेस्पेक्ट में नहीं कर रहे हैं, सब वेरिएबल है, सबका डिफरेंशिएशन हो रहा है, सबका डिफरेंशिएशन किसी के रेस्पेक्ट में हो रहा है, यहाँ पर किसी के रेस्पेक्ट में नहीं हो रहा है।
सबका होगा।
अगर हो रहा होता तो एक्स की वैल्यू वन हो गई होती ना, तो ये किसी का डिफरेंशिएशन किसी के रेस्पेक्ट नहीं हो रहा है, इसलिए सबका डिफरेंशिएशन हो रहा है। इसके बाद जेड टू क्या निकला है आपका, T X two, T X two plus two T one X one, T one X one plus T two X, T two X. यहाँ तक नोट करिए, फिर आगे डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी लगाना शुरू करते हैं हम। अब देखिए डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी क्या होती है। डिटर्मिनेंट को ओपन करना हमने सिखाया गया है कि डिटर्मिनेंट की कुछ प्रॉपर्टीज यूज कर दीजिए। क्या करें, अधिक से अधिक जीरो ले आइए, ठीक है। किसी भी कॉलम को किसी भी कॉलम में प्लस कर सकते हो, माइनस कर सकते हो, किसी में कुछ मल्टीप्लाई कर सकते हो। हमको एक चीज़ दिख रही है कि अगर मैं इसमें एस से मल्टीप्लाई कर दूं, मैं इसकी इसको देख रहा हूं, इसमें एस से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या बन जाएगा, एस एक्स बन जाएगा ना, अरे एस एक्स बन जाएगा ना। और ये क्या लिखा है, तो इसको जाके यहाँ पर माइनस कर दें हम, यानी कि ये पहला कॉलम है, ये दूसरा कॉलम है, ये तीसरा कॉलम है। तो क्या दिख रहा है हमको कि भाई सी टू में एक ऑपरेशन करें, ये लिखने का तरीका होता है ना, क्या करें, सी टू में माइनस करें एस सी वन, यही तो हम कर सकते हैं ना। अच्छा ये अब आप माइनस मल्टीप्लाई कर रहे हो ना, तो डिवाइड करना पड़ेगा जी नहीं। आपको एक रूल बताया गया होगा इंटर में कि जिस कॉलम में आप ऑपरेशन कर रहे हैं, जिस कॉलम में, अगर चूंकि वो कॉलम चेंज हो जाना है, अगर आप इसमें ऑपरेशन कर रहे हो तो ये कॉलम जीरो हो जाना है ना, तो अगर आपने इसमें एस से मल्टीप्लाई किया तो बाद में एस बाहर नहीं निकलेगा, क्योंकि इसकी वैल्यू ऑलरेडी क्या हो, हो जानी है, चेंज हो जानी है। लेकिन इसको ले जाकर के अगर आप यहाँ पर ऑपरेशन कर रहे हैं, आपने इसमें एस से मल्टीप्लाई किया और बाहर एस से क्या कर दिया, डिवाइड, ये जाके उसने वहाँ माइनस कर दिया और ये फिर अपनी जगह पर लौट के आया, नहीं समझे? तो यहाँ ऑलरेडी एस से मल्टीप्लाई कर दिए थे ना आप, तो वो एस कॉमन हो जाएगा ना, और बाहर वाले एस को क्या कर देगा, कैंसिल। तो अगर जिसमें ऑपरेशन करते हैं अगर उसमें आपने मल्टीप्लाई किया तो बाहर डिवाइड करना पड़ेगा, लेकिन अगर किसी और कॉलम को ले जाकर के आप काम करा रहे हैं उससे और अल्टीमेटली उसको वापस लौट के आना है तो आपको बाहर डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। ऑपरेशन किसमें कर रहे हैं, सी टू में ना, तो क्या सी टू में आपने मल्टीप्लाई किया, नहीं किया ना।
माइनस किया है।
सी टू में कोई मल्टीप्लाई किया? नहीं किया, इसलिए बाहर डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। अच्छा, अगर मैं इसमें मल्टीप्लाई टी से कर देता तो टी एक्स हो जाता ना, और इसको यहाँ माइनस कर देता तो जीरो हो जाता। तो यानी ये काम एस थ्री में भी करने जा रहे हैं। क्या करने जा रहे हैं? एस, सॉरी एस क्यों लिख रहा हूँ, सी, सी थ्री में करने जा रहे हैं। क्या करने जा रहे हैं? सी थ्री में माइनस करने जा रहे हैं T times of C one. समझ में आई बात नहीं आई? तो क्या सी वन में कुछ चेंज कर रहे हैं आप? तो सी वन को तो आप पहले ही एज इट इज नोट कर लीजिए, ये सी वन नोट कर लीजिए, यानी एक्स नोट कर लिया, एक्स वन नोट कर लिया और एक्स टू नोट कर लिया। गलती ना होने पाए, वो कैलकुलेशन मेन है। अब देखो इसमें क्या मल्टीप्लाई किया आपने एस से, तो ये क्या बन गया एस एक्स, और एस एक्स जाके यहाँ पे माइनस हो गया तो यहाँ क्या हो गया जीरो। ठीक, इसमें किससे मल्टीप्लाई किया एस से, क्या बन गया S X one. S X one जब यहाँ माइनस हुआ तो क्या हुआ, यानी ये चीज़ कट जाएगी ना, तो क्या बचा यहाँ पर एक्स एस वन बचा, नहीं जो बचा लिखिए। इसमें मल्टीप्लाई किया है आपने एस से, ये क्या बन गया एस एक्स टू। जब एस एक्स टू माइनस किया तो ये चीज़ कट जाएगी ना, ये बचा रहेगा ना, तो क्या बचा रहेगा two X one S one plus X S two. पकड़ में आ रही बात नहीं आ रही? अच्छा, अब वहाँ चलते हैं, इसकी बात करते हैं। इसमें किससे मल्टीप्लाई किया टी से, इसमें किया माइनस, यहाँ क्या हो गया जीरो। इसमें किया मल्टीप्लाई आपने टी से, क्या बन गया T X one. T X one को यहाँ माइनस किया तो ये टी एक्स वन कट गया, तो क्या बचा टी वन एक्स। इसमें किससे मल्टीप्लाई किया टी एक्स टू, तो माइनस किया तो T X two, T X two है ये है ना, हाँ टी एक्स टू कट जाएगा तो क्या बचेगा two T one X one plus T two X.
टी एक्स टू ये वाला होगा।
पहुंचिए यहाँ तक, नहीं गलती ना हो, ध्यान ध्यान रखना कहीं। अब देखो इसको ओपन करने का तरीका देखिए, पहला वाला रो दिख रहा है आपको, एक्स लिखेंगे, ये कैंसिल होगा, ये कैंसिल होगा और ये आएगी डिटर्मिनेंट, और जब रखेंगे जीरो तो जीरो हो जाएगा। तो केवल इससे इस, इससे इसको एक्सपेंड कर सकते हैं ना। क्या तरीका होता है, इसमें एक्स लिखेंगे, डिटर्मिनेंट लिखेंगे, ये कटेगा, ये कटेगा, ये नोट करेंगे ना। इसको हम सब मैट्रिक्स कहते हैं, सब डिटर्मिनेंट, सॉरी माइनर्स कहा जाता था। माइनर्स और कोफैक्टर दो चीज़ें हमने पढ़ी हैं, तो हम ये कोफैक्टर नोट करते हैं जो एक्सपेंड करते हैं ना। तो यहाँ क्या बचेगा एक्स एस वन, यहाँ बचेगा एक्स टी वन, यहाँ क्या बचेगा two X one S one plus X S two, यहाँ बचेगा two T one X one plus T two X. इसको इसके सामने लिख दीजिएगा एक्स टी वन। पहुंचिए यहाँ पर।
ठीक है, आपको कुछ कॉमन दिख रहा है यहाँ से, यहाँ से x कॉमन दिख रहा है ना। डिटर्मिनेंट में कॉमन एक रो से कर लेते हैं। डिटर्मिनेंट का तरीका होता है किसी एक रो या कॉलम में कॉमन है तो ले लीजिएगा। मैट्रिक्स में क्या होता है, सब में से कॉमन लेना पड़ता है, है ना। तो हमने x कॉमन ले लिया, क्या बच गया, एक्स स्क्वायर। यहाँ क्या बचेगा, यहाँ एस वन बचेगा, यहाँ पर two x one S one plus x S two होगा। यहाँ पर क्या बचेगा, टी वन बचेगा, यहाँ two T one X one plus T two X. मतलब अपना जो राइट हैंड साइड है ना, उसको भी दिमाग में रखना है कि भाई क्या हो रहा है ये। ठीक है, नोट कर लिया इसको। अब जरा देखिए थोड़ा सा और <clears throat> कुछ कैंसिल होने के चांसेस लग रहे हैं, ध्यान से देखिए। कोई, कोई ऑपरेशन ऐसा हम करें भाई ये इसकी सेहत गड़बड़ कर रहा है ना, तो इसको कुछ सॉल्व करने के लिए कुछ कैंसिल करना पड़ेगा ना। आपको दिख रहा है ये एस वन है, अगर एस वन और यहाँ two x one S one है, अगर इसमें हम टू एक्स वन से मल्टीप्लाई कर दें तो ये बन जाएगा two x one S one, नहीं बन जाएगा, और इसको माइनस कर दें कैंसिल हो जाएगा ना। अच्छा, इसमें किससे मल्टीप्लाई करो, टू एक्स वन, तो यहाँ भी टू एक्स वन से हो जाएगा, तो ये बन जाएगा two x one T one, और जब यहाँ माइनस होगा तो ये कैंसिल हो जाएगा ना। तो ऑपरेशन किसमें करना है, सेकेंड रो में, यानी ऑपरेशन करना है are to में। इसका मतलब होता है किसमें ऑपरेशन कर रहे हैं, क्या करना है, are to में माइनस करना है आर वन को, कैसे करके, टू एक्स वन से मल्टीप्लाई करके। कोई दिक्कत? अब देखो आपने जहां जिसमें ऑपरेशन किया है क्या उसमें मल्टीप्लाई किया है, तो आपको बाहर डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो ये हो जाएगा X square into R one में तो कुछ किया नहीं आपने, तो आर वन ऐसे रहेगा एस वन टी वन। ठीक है, इसमें ये कैंसिल हो जाएगा ना, तो क्या बचेगा एक्स एस टू, यहाँ बचेगा एक्स टी टू। कॉमन कुछ दिख रहा है आपको, यहाँ से एक्स कॉमन दिख रहा है, तो बाहर क्या हो जाएगा एक्स क्यूब। ये जहाँ पे स्मॉल एक्स टाइप के हैं सब कैपिटल हैं, तो आ गया S one T one S two T two. यही आपको प्रूफ करना था, यही राइट हैंड साइड है। ठीक है, ये नोट हो गया। देखिए अब ये एक्स दिया है टी माइनस साइन टी और वाई दिया है वन माइनस कॉस टी, और आपको निकाला d two y by d x square. ये इस तरीके के फॉर्मेट को क्या कहते थे, याद करिए इंटरमीडिएट, इसको क्या कहते थे, इम्प्लिसिट डिफरेंशिएशन। इम्प्लिसिट नहीं, इम्प्लिसिट नहीं करते, सॉरी वो तो अलग है, अस्पष्ट, यानी कोई एक फलन, एक सॉरी हिंदी बोल गया, एक फंक्शन दूसरे फंक्शन के उसमें दिया हुआ है, यानी यहाँ पर x जो है ना वो किसका फंक्शन है, t का, और y किसका फंक्शन है, वो भी t का। ठीक है, तो नियमतः अगर हम y को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करें और y x का फंक्शन ही नहीं है तो y कांस्टेंट माना जाएगा, उसका डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगा। लेकिन y किसका रिश्तेदार है, t का रिश्तेदार है ना, और x भी t का रिश्तेदार है, तो अल्टीमेटली कहीं फंक्शन में मिलेंगे तो इनसे मुलाकात भी तो होगी ना।
तो ये कांस्टेंट नहीं है, ये इनडायरेक्टली x का रिश्तेदार हुआ, तो यानी ये कांस्टेंट माना नहीं जाएगा। तो आप क्या करेंगे, पहले x को t के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, फिर y को t के रेस्पेक्ट में करेंगे। तो हम डायरेक्ट कर दें और दोनों को डिवाइड कर दें। तो हम जब d y by d x निकालेंगे ना, तो क्या आएगा, d y by d t upon d x by d t. अब इंटर में अलग अलग निकाल रखते थे, अब चूंकि आप बड़े क्लास में हैं तो थोड़ा सा आप डायरेक्ट कर सकते हैं। Ultimately d t t cancel हो जाएगा ना, तो लिखा तो यही है। अब y को t के रेस्पेक्ट में करो तो इसका क्या हो जाएगा, वन माइनस और कॉस टी का साइन टी, तो वन प्लस साइन टी हो जाएगा, सॉरी वन का जीरो हो जाएगा ना, upon d x by d t, t का डिफ्रेंशिएशन वन और माइनस साइन टी का कॉस टी। तो ये वैल्यू क्या आ गई, sine t upon one minus cos t. अब एक बात ध्यान रखिएगा, कॉस का सबसे बड़ा दुश्मन वन होता है। जब भी ये वन के साथ आएगा तो अपना काम तो बाद में करेगा, पहले दौड़ा के इसको मारेगा। तो कॉस टी का वो फार्मूला जो वन को कैंसिल कर दे, कौन सा फार्मूला होता है? तो हमने फार्मूले कॉस के दो पढ़े, तीन पढ़े। कॉस टू थीटा एक था one minus two sine square theta, और एक था आपका two cos square theta minus one. ये कब था? जब यहाँ पर कॉस टू थीटा था।
हाँ साइन
तो अगर यहाँ पर थीटा है केवल तो, तो यहाँ पर थीटा बाई टू हो जाएगा, तो वन को कैंसिल कर देते हैं। अब आप कहें ना कैंसिल करें तो मत करिए कैंसिल, जब डबल डिफ्रेंशिएट करेंगे ना तो डिवीजन, डिवीजन रूल लगाना पड़ेगा आपको।
रेशनलाइज में नहीं कर सकते।
नहीं, रेशनलाइज में तो वो एक, एक सिंप्लीफाई हो गया, वन को तो कैंसिल ही करना पड़ेगा, वो भी एक तरीका है। साइन टी को क्या करेंगे, two sine t by two into cos t by two. कारण ये है कि जब हम कॉस टी को ब्रेक करेंगे ना तो cos t t by two में आ जाएगा ना, तो इसकी बिरादरी टी बाई टू वाली हो गई, तो इसकी बिरादरी भी चेंज करनी पड़ेगी। अपान इसको क्या लिखेंगे, ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे साइन वाला, तो one minus one plus two sine square t by two. One से वन कट गया, टू से टू कट गया, एक साइन से एक साइन कट गया, कॉस अपान साइन बोले तो कॉट टी बाई टू आ गया। पहुंचे यहाँ तक। अब इसको डबल डिफ्रेंशिएट कैसे करें, जरा समझिएगा। जब हम लिखेंगे d two y by d x square, जरा सावधान, तो ये आपका इसका मतलब क्या होता है, d by d x of d y by d x है ना, मतलब d by d x of d y d x value क्या निकली है अपनी, cot t by two, cot t by two निकली है ना। अब जरा समझने की कोशिश करिए, आप इसको किसके रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं और ये फंक्शन ने किस कर रहे हैं और ये किसका फंक्शन है, तो t का फंक्शन अगर है तो किसके रेस्पेक्ट में होना चाहिए था, तो यहाँ t होना चाहिए था ना। तो आप क्या करेंगे, यहाँ t इंट्रोड्यूस करेंगे, d by d t of cot t by two, और इंटू, चूंकि आपने डी, यूं कहिए डी टी से जबरदस्ती डिवाइड कर दिया तो डी टी करना पड़ेगा और इस डी एक्स को इधर खिसकाना पड़ेगा। तो कॉट टी बाई टू का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, कॉट एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है,
कॉट एक्स का हो गया Minus cosec.
Minus cosec square x. अब देखो यहाँ पर एक्स होना चाहिए ना, यहाँ तो टी यानी टी होना चाहिए था, और यहाँ टी बाई टू है, तो इसको मन में हमने क्या माना कि ये टी लिखा हुआ है, तो कॉट टी का क्या होगा, minus cosec square t by two, और टी बाई टू का क्या होगा, वन बाई टू। अब d t by d x में d x by d t आप निकाल चुके हैं, d x by d t क्या निकला था, वन माइनस कॉस टी, ठीक है, और ये उल्टा है ना, तो ये नहीं one upon one minus cos t, ठीक है। फिर वो दुश्मनी आ गई इसकी, इसका दुश्मन है, दौड़ा के मारेगा उसको, तो माइनस वन अपान ये टू लिखा है, ऊपर क्या है cosec square t by two, और वन जब काटोगे तो क्या आएगा, two sine square t by two, sine square t by two, ये तो आएगा। अब ये आपका हो जाएगा माइनस वन बाई फोर। अब देखो कॉसेक स्क्वायर और साइन स्क्वायर में कोई रिलेशन होता है, एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं। ये ऊपर जाएंगे तो कॉसेक स्क्वायर में चेंज होंगे,
कॉसेक हाँ कॉसेक।
कॉट का कॉसेक होता है ना, और ये ऊपर जाएगा तो कॉसेक स्क्वायर होगा, और ये नीचे आएगा तो साइन स्क्वायर हो जाएगा, तो उसको ऊपर ले जाते हैं, तो ये आपका कॉसेक की power four t by two आएगा, ठीक है। पहुंचे यहाँ पर।